belly fat या एक्स्ट्रा dirty fat, ये सारी चीज़ें अगर आपको भी परेशान कर रही है और आप उसके लिए मार्केट से वेट लॉस वाली green tea ले रहे हो तो प्लीज़ आज से आप उसे बिल्कुल बंद कर दो, क्योंकि आज मैं आपके साथ ऐसी ज़बरदस्त homemade green tea बताऊंगी जिसे पीने से आपकी वेट लॉस तो होएगी, साथ ही आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग। ओवरवेट हो चुके हो और बिना जिम गए वेट लॉस करने के लिए green tea अगर आप मार्केट से पी रहे हो तो उसे छोड़कर आज आप मेरे तरीके से बिल्कुल घर पे ही naturally homemade green tea बनाओगे। तो करना क्या है, सबसे पहले आप एक पैन लोगे, यहाँ पे आप एक एक ग्लास प्लेन वाटर डालोगे जिसे आपको बॉईल करनी है। तो गाइस यहाँ पे जब भी आप देखोगे कि पानी थोड़ी सी गर्म हो चुकी है तो यहाँ पे आपको हमारी फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स लेनी है जो है fennel seeds, जिसे हम सौंफ कहते हैं। तो आप क्या करोगे कि सबसे पहले तो आप एक चम्मच जितनी सौंफ लोगे। गाइस सौंफ जो है ना, ये हमारे मेटाबॉलिज्म और डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाती है। सौंफ के अंदर फाइबर, एंटीऑक्सीडेंट और मिनरल्स पाया जाता है जो शरीर के एक्स्ट्रा dirty fat को कंट्रोल करती है, कट करती है और आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनती है। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर एक चम्मच जितनी सौंफ ली है। अब इसे आपको करना क्या है, आप इसे अच्छे से बॉईल करोगे। आप देखोगे कि आप ना इसे ना जब आप बॉईल करोगे तो इसकी कलर, पानी की जो कलर है ना वो बिल्कुल चेंज होती जाएगी। और इसकी खुशबू के बारे में मैं क्या बोलूँ, ये इतनी ज़्यादा एरोमेटिक है कि आप खुश हो जाने वाले हो। तो सेकंड इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे जो लेनी है वो है जिंजर। लेकिन आपको जिंजर बिल्कुल थोड़ी सी लेनी है। आप देख सकते हो मैंने थोड़े से छोटे से जिंजर को यहाँ पर स्क्रैप करा है और बिल्कुल थोड़ी सी ली है। जिन जिंजर मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करती है जिससे वज़न कम करने में मदद मिलती है। तो आप देख सकते हो हमारी ये अच्छे से ड्रिंक बन रही है जिसमें आपको एक और इंग्रेडिएंट्स मिक्स करनी है और वो है जैगरी, जिसे हम गुड़ भी कहते हैं। गुड़ वेट लॉस के लिए एक सुपर फूड है। आप देखोगे कि मैंने यहाँ पर बिल्कुल थोड़ी सी गुड़ का इस्तेमाल किया है। तो गाइज आप जानते हो गुड़ वेट लॉस के लिए बेस्ट माना जाता है। आपकी बॉडी में जो एक्स्ट्रा फैट की प्रॉब्लम होती है ना, उसे गुड़ दूर करती है। ये आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाती है, आपकी बॉडी को अंदर से डिटॉक्सफाई करती है। तो प्लीज़ आप यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल ज़रूर करें। तो मैंने यहाँ पर एक क्लीन कप लिया है जिसमें मैंने जो हमारी नेचुरल green tea बनाया है ना, उसे मैंने यहाँ पर अच्छे से स्ट्रेन करके ली हूँ। गाइस, आपको ये green tea मॉर्निंग में तो मस्ट है, आप लोगे ही। जब आप ब्रेकफास्ट करते हो उसके पहले आप ये green tea ज़रूर लोगे। जब भी आप रात में सोने जाते हो तो भी आप ये green tea ज़रूर लोगे। ऐसा आप अगर 15 डेज़ रेगुलर करते हो तो आप देखोगे कि आपके बॉडी की एक्स्ट्रा dirty fat दूर होती जाएगी और आप ना अंदर से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील करोगे, क्योंकि इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स मिली हुई है ये आपके बॉडी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएगी। आप जो परेशान रहते हो कि हमारे बॉडी में एक्स्ट्रा फैट्स भरी पड़ी हैं, तो वो सारी प्रॉब्लम दूर होएगी। और प्लीज़ आप अवॉइड करो वो जंक फूड्स जो होते हैं उसे अवॉइड करो और प्लीज़ आप एक हेल्दी फूड्स लिया करो, हेल्दी हेल्दी drink के साथ। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। So thanks for watching, see you in next video, bye bye.